ये वीडियो DAV class 7 के लिए, जिसमें कि अभी हम लोग साइंस पढ़ने वाले हैं। साइंस का चैप्टर नंबर 4 जिसका टाइटल है Acids, Bases and Salt। इस चैप्टर को पूरा डिटेल में हम आपके सामने एक्सप्लेन करेंगे। इस चैप्टर का आपको टोटल दो पार्ट्स मिल जाएगा। ये पहला पार्ट है और अगर ये चैप्टर आपके सिलेबस में है, आपके एग्जाम में आएगा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग बोलेंगे तो इसका सेकेंड पार्ट भी हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। आपके क्लास के किसी भी सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ने के लिए अब आपको यूट्यूब पे कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस इस चैनल के PLAYLIST में जाना है, वहाँ पे आपको सभी वीडियोज़ मिल जाएंगे। वहाँ पे हमेशा नए वीडियोज़ भी आते रहते हैं। तो अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे तो आपको नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी समय पर मिलता रहेगा। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग ब्रेन मैपिंग जल्दी से कर लेते हैं ताकि हमें पता रहे कि इस चैप्टर में आखिर हमें पढ़ना कौन-कौन से टॉपिक्स है। सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि एसिड कितने टाइप का होता है, मेनली दो टाइप का होता है, दोनों टाइप को हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा टॉपिक होगा Bases एंड अल्कलीज, इसके बारे में डिटेल में हम लोग को पढ़ना है। उसके बाद इंडिकेटर्स क्या होता है, उसका क्या काम है हम लोग जानेंगे। और सबसे अंतिम टॉपिक हमारा होगा neutralisation and formation of salts, जिसके अंदर में अगेन तीन टॉपिक है और इन तीनों टॉपिक को हम लोग डिटेल में सबसे लास्ट में पढ़ेंगे। चैप्टर के स्टार्टिंग में हमें मटेरियल्स के बारे में कुछ बेसिक बताया गया है जो कि आप ऑलरेडी जानते होंगे। यहाँ पे लिखा है we all know that there are wide varieties of material around us. हम लोग जानते हैं कि हमारे आसपास अलग-अलग तरीके के मटेरियल्स हमें देखने को मिलते हैं। They differ from one another in their colour, odour, taste, physical state and other properties. और उन मटेरियल्स को हम लोग डिफ्रेंशिएट कैसे कर पाते हैं। मान लेते हैं कि आपके सामने दो अलग-अलग मटेरियल्स रखा हुआ है, मटेरियल ए और मटेरियल बी। आप कैसे डिसाइड करेंगे कि दोनों सेम टाइप का है या दोनों डिफरेंट टाइप का है? तो इसको डिसाइड करने के लिए हम लोग कुछ क्राइटेरिया लेते हैं, जैसे कि कलर, उसका हम लोग रंग देख के डिसाइड करते हैं कि दोनों सेम है या नहीं, या उसका ऑर्डर यानी कि उसका स्मेल से हम लोग डिसाइड करते हैं कि दोनों सेम है या नहीं, या उसका टेस्ट से, उसका स्वाद कैसा है उससे हम लोग डिसाइड करते हैं, या उसका फिजिकल स्टेट से। फिजिकल स्टेट तीन टाइप का हो सकता है, या तो लिक्विड हो सकता है कोई भी मटेरियल, या तो सॉलिड हो सकता है, या तो गैस हो सकता है। तो इससे भी हम लोग डिसाइड करते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ हैं जिसको देख के हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि कोई भी दो मटेरियल सेम है या डिफरेंट है। We often use such properties to classify substances and materials into different categories. और इन्हीं सारे प्रॉपर्टीज़ के आधार पे हम लोग अलग-अलग सब्सटेंसेस को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। अब हम लोग को समझना है कि Acids क्या होते हैं और Bases क्या होते हैं। तो सबसे पहले Acids के बारे में पढ़ लेते हैं। Some materials like lemon, vinegar, tamarind have sour taste. कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जैसे कि लेमन हो गया, नींबू, विनेगर यानी कि सिरका और टैमरिंड यानी कि इमली। इनका जो टेस्ट होता है ना खट्टा होता है। और ये खट्टा क्यों होता है? These materials taste sour due to the presence of chemicals called acid.
इन सारे मटेरियल्स में एक केमिकल पाया जाता है और उसी के कारण इसका टेस्ट खट्टा होता है और उसी केमिकल को हम लोग एसिड बोलते हैं। तो इसका डेफिनेशन हो गया। आप यहाँ से लेकर यहाँ तक आसानी से लिख सकते हैं, बहुत छोटा लाइन है, बहुत सिंपल लाइन है, इसको आप याद कर लीजिएगा। अब हम लोग Bases का डेफिनेशन देख लेते हैं। इसका डेफिनेशन आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हैं, बस आपको ये अदर नहीं लिखना होगा। तो इसके डेफिनेशन में लिखा है other materials like baking soda, कुछ ऐसे मटेरियल होते हैं जैसे कि बेकिंग सोडा हो गया, सोप हो गया, इनका टेस्ट कैसा होता है, बिटर होता है, यानी कि कड़वा होता है, तीखा होता है। और ये तीखा क्यों होता है, due to presence of some chemicals, इसमें भी कुछ केमिकल्स पाए जाते हैं और उसी केमिकल को हम लोग क्या बोलते हैं, Bases बोलते हैं। तो दोनों का डेफिनेशन हो गया, दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। एसिड क्या होता है या बेस क्या होता है ये तो एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन में आ ही सकता है, तो इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। कॉशन देखिए, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया गया है। कॉशन का मतलब होता है सावधानी। यहाँ पे आपको क्या सावधानी बरतनी है, इसमें लिखा है it is dangerous to taste any unknown substance either at home और इन स्कूल। किसी भी अननोन सब्सटेंस को, अगर आपके सामने कोई भी सब्सटेंस रखा हुआ है तो अगर आप उसको टेस्ट करते हैं तो ये आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है। इसीलिए चाहे आप घर पे हो या स्कूल में हो, कहीं भी हो, आपको डॉक्टर सालुंखे नहीं बनना है। एसिड जो वर्ड है वो कहाँ से लिया गया है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। एसिड जो वर्ड है ना, एक लैटिन वर्ड से लिया गया है और वो लैटिन वर्ड कौन सा है, एसिडस। एसिडस का मतलब होता है सॉर, यानी कि खट्टा। आपको अभी हम बताए थे कि जो भी सब्सटेंस खट्टा होता है उसमें एक केमिकल पाया जाता है और उसी केमिकल को हम लोग एसिड बोलते हैं। तो इस केमिकल का नाम एसिड क्यों रखा गया, क्योंकि एसिडस का मतलब सॉर होता है और एसिडस को ही English में अडॉप्ट करके एसिड बना दिया गया और उसको हम लोग उस केमिकल का नाम रख दिए जिसके कारण कोई भी सब्सटेंस खट्टा होता है। All sour tasting material contain acid, जितना भी मटेरियल खट्टा होता है ना उसमें एसिड जरूर पाया जाता है और वो एसिड किसी भी टाइप का हो सकता है और उसी टाइप्स के बारे में अब हमें जानना है। Acid are classified into two categories, mainly दो टाइप का एसिड होता है, जिसमें कि पहला है मिनरल एसिड और जो दूसरा टाइप है वो है ऑर्गेनिक एसिड। सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि मिनरल Acids क्या होते हैं, उसके बाद हम लोग ऑर्गेनिक एसिड को पढ़ लेंगे। इसको अगर हम लोग आसान भाषा में समझना चाहें तो मिनरल एसिड वैसे एसिड को हम लोग बोलते हैं जो कि हमारी धरती पे प्रेजेंट मिनरल से बने होते हैं। हमारी धरती पे आपको पता है कि बहुत सारे मिनरल्स प्रेजेंट हैं, जैसे कि हाइड्रोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, ऑक्सीजन हो गया, सोडियम हो गया, ऐसे ऐसे बहुत सारे मिनरल्स हमारी धरती पे प्रेजेंट है। और इन्हीं सारे मिनरल्स को यूज़ करके अगर हम लोग लैब में कोई एक केमिकल बना लेते हैं, कोई एक एसिड बना लेते हैं, केमिकल नहीं, तो उस एसिड को हम लोग क्या बोलेंगे, मिनरल एसिड बोलेंगे। Acids which are prepared from the minerals present in the earth are called mineral acid. ये इसका डेफिनेशन हो गया। हमारे धरती पे जो मिनरल प्रेजेंट है उसको यूज़ करके अगर हम लोग कोई एसिड बना लेते हैं तो उसी एसिड को हम लोग क्या बोलेंगे, मिनरल एसिड बोलेंगे। आगे यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी दिए गए हैं, जिसमें कि पहला है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसका सिंबल होता है एच सी एल। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, इसको बहुत सारे बच्चे एच सी आई समझ लेते हैं, लेकिन ये एच सी आई नहीं है।
एच फॉर हाइड्रोजन है और सी एल फॉर क्लोरीन है। हम लोग जिस भी एलिमेंट का नाम लिखते हैं ना, सिंबल लिखते हैं ना, उसको कैपिटल से स्टार्ट करते हैं। और अगर उसमें दो लेटर है ना तो पहला हम लोग कैपिटल लिखते हैं, उसके बाद दूसरा हम लोग स्मॉल लिखते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे एच कैपिटल है और सी भी कैपिटल है, क्योंकि सी एच के साथ नहीं है, सी एल एक साथ है, अलग, क्लोरीन का वो नाम है। तो यहाँ पे एच सी एल है, एच सी आई नहीं है, आपको इसको ध्यान देना है। उसके बाद दूसरा है सल्फ्यूरिक एसिड, जिसको हम लोग एच टू एस ओ फोर से डिनोट कर, डिनोट करते हैं। इसमें क्या है, H for hydrogen, S for sulphur और ओ फॉर ऑक्सीजन है। उसके बाद है नाइट्रिक एसिड, जिसको हम लोग एच एन ओ थ्री से डिनोट करते हैं। H for hydrogen, N for nitrogen और ओ फॉर ऑक्सीजन। उसके बाद है सल्फ्यूरस एसिड, जैसे यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड था ना, वैसे ही यहाँ पे सल्फ्यूरी, सल्फ्यूरस एसिड है। इसका सिंबल में थोड़ा सा डिफरेंस है, एच टू एस ओ फोर के जगह पे एच टू एस ओ थ्री यहाँ पे दिख रहा है, इसमें और इसमें कंफ्यूज मत कीजिएगा। उसके बाद है फॉस्फोरिक एसिड, जिसका सिंबल होता है H three P O four, H for hydrogen, P for phosphorus और ओ फॉर ऑक्सीजन, और ये हो गया फॉस्फोरिक एसिड का सिंबल। तो यहाँ पे जितना भी एग्जाम्पल आपको मिनरल एसिड का दिया गया है, कम से कम आपको दो तीन तो याद रखना ही है, और साथ ही साथ उसका जो सिंबल है, उसका जो फॉर्मूला है, उसको भी आपको याद रखना है, ताकि अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आप आसानी से आंसर कर पाएँ। डू you know में हमें सल्फ्यूरिक एसिड के बारे में थोड़ा और डिटेल बताया गया है। सल्फ्यूरिक एसिड का भी हम लोग फॉर्मूला क्या देखें, एच टू एस ओ फोर। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि सल्फ्यूरिक एसिड को ना हम लोग किंग ऑफ केमिकल्स भी बोलते हैं। तो किंग ऑफ केमिकल है तो कम से कम इसका तो केमिकल फॉर्मूला हमें अच्छे से रटा होना चाहिए। सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि एच टू एस ओ फोर, आप अच्छे से इसको रट जाइए, बहुत लोगों को तो याद भी होगा। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि इसको किंग ऑफ केमिकल क्यों बोलते हैं, it is used in manufacture of wide variety of materials. बहुत सारे मटेरियल्स का, बहुत सारे चीज़ों के प्रोडक्शन में इस वाले केमिकल का यूज होता है, सल्फ्यूरिक एसिड का यूज होता है, इसीलिए इसको हम लोग किंग ऑफ केमिकल्स बोलते हैं। अब हम लोग को समझना है कि ऑर्गेनिक Acids क्या होते हैं, तो इसको भी पहले हम लोग आसान भाषा में समझ लेते हैं। ऑर्गेनिक एसिड ऐसे एसिड को बोलते हैं जो कि हमारे आसपास के ऑर्गेनिक चीज़ों में पाए जाते हैं। ऑर्गेनिक चीज़ क्या हो सकते हैं, प्लांट्स हो सकते हैं या तो एनिमल्स हो सकते हैं, और ऐसे एसिड को ही हम लोग क्या बोलेंगे, ऑर्गेनिक एसिड बोलेंगे। इसका डेफिनेशन आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हैं शॉर्ट में, और लॉन्ग में अगर पूछा जाए तो थोड़ा सा आपको और डिटेल बढ़ाना पड़ेगा, एग्जाम्पल्स वगैरह देने पड़ेंगे। तो यहाँ पे लिखा है acids which are naturally occurring, ऐसे एसिड जो कि हमारे नेचर में पाए जाते हैं, and are found in plants and animals, और प्लांट्स और एनिमल में पाए जाते हैं, आर कॉल्ड ऑर्गेनिक एसिड। वैसे एसिड को हम लोग क्या बोलेंगे, ऑर्गेनिक एसिड बोलेंगे। अब यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल दिए गए हैं ऑर्गेनिक एसिड के, एग्जाम्पल को आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि चैप्टर का जो मैच द फॉलोइंग है ना, यहीं से पूछा गया है, इसमें से भी बहुत सारा मैच करने के लिए दिया है, तो हो सकता है एग्जाम में भी पूछ दिया जाए। यहाँ पे लिखा है बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं जिनमें कि ऑर्गेनिक एसिड पाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल गुआवा, गुआवा में कौन सा एसिड पाया जाता है, ऑक्सैलिक एसिड, ये आपको याद रखना है।
उसके बाद ऑरेंज में, लेमन में, आंवला में कौन सा एसिड पाया जाता है? सिट्रिक एसिड पाया जाता है। उसके बाद ग्रेप्स में टैमरिंड, यानी कि टैमरिंड का मतलब क्या था? इमली। टैमरिंड में और गूजबेरीज में क्या पाया जाता है? टार्टरिक एसिड पाया जाता है। उसके बाद सॉर मिल्क, यानी कि अगर दूध खट्टा हो गया ना तो उसमें कौन सा एसिड पाया जाता है? लैक्टिक एसिड पाया जाता है। और विनेगर सबसे अंतिम है, विनेगर में क्या पाया जाता है? एसिटिक एसिड पाया जाता है। और एसिटिक एसिड का यहाँ पे फॉर्मूला भी दिया है सी एच थ्री, उसके बाद कोयल का आवाज़ सी एच थ्री कू सी ओ ओ एच, तो इसको आप याद रखिएगा। कुछ ऐसे एसिड्स के नाम भी दिए गए हैं यहाँ पे जो कि आपको एनिमल्स में पाए जाते हैं। एनिमल्स में स्पेसिफिकली यहाँ पे बीज के बारे में बात किया गया है और एंड्स के बारे में बात किया गया है। स्टिंग ऑफ बीज, अगर मधुमक्खी डंक मारती है ना, और रेड एंड्स यानी कि लाल चींटी जब हम लोग को काटती है तो उस समय क्या होता है, उसके मुंह से फॉर्मिक एसिड हमारे बॉडी में चले जाता है और उसी फॉर्मिक एसिड के कारण हमें बहुत ज़्यादा पेन होता है। और इस फॉर्मिक एसिड का क्या फॉर्मूला है? एच सी ओ ओ एच। यहाँ पे एच है, सी एच थ्री पहले था ना, यहाँ पे अब क्या आ गया, एच आ गया और फिर वही कोयल का आवाज़ सी ओ ओ एच। अब इस वाले पैराग्राफ में हम लोग को समझना है कि स्ट्रॉन्ग एसिड्स क्या होते हैं और वीक एसिड्स क्या होते हैं। अगर हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड की बात करें तो ऐसे एसिड जिसको अगर हम लोग टच करें तो हमारे हाथों पे गलत इफेक्ट पड़ेगा, और अगर हम लोग उसको कपड़ों पे डालें ना तो या तो कपड़ा का रंग उड़ जाएगा या तो कपड़ा फट ही जाएगा। लेकिन वीक एसिड्स के साथ ऐसा नहीं है, इसको अगर हम लोग कपड़ा पे डालेंगे ना तो कपड़ा का रंग नहीं उड़ेगा, बहुत कम चांसेस है, और कपड़ा फटेगा तो नहीं ही। उसके बाद अगर हम लोग इसको टच भी करेंगे ना तो हमारा स्किन भी ख़राब नहीं होगा, हमारे ऊपर भी बहुत कम इफेक्ट इसका पड़ता है। अब स्ट्रॉन्ग एसिड का डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। यहाँ पे लिखा है acids like hydrochloric acid, nitric acid, sulphuric acid and phosphoric acid are strong acid. यहाँ पे जितना भी एसिड का नाम दिया गया है सभी को हम लोग क्या बोलेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड बोलेंगे। साथ ही साथ आप ये भी नोट किए होंगे कि यहाँ पे जितना भी एसिड का नाम है ना सब मिनरल एसिड भी है, यानी कि ये सारे एसिड आपके लैब में बनाए जाते हैं, तो लैब में बनाया जाता है इसीलिए इसको हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड भी बोल सकते हैं। लेकिन आगे यहाँ पे लिखा है acids like citric citric acid, acetic acid, carbonic acid and formic acid are weak acid. ये सब वीक एसिड हुआ। और वीक एसिड होने के साथ साथ ये सब जो है ऑर्गेनिक एसिड भी है, यानी कि प्लांट्स और एनिमल में पाए जाने वाले एसिड भी है, तो इसीलिए ये सब वीक एसिड कहलाते हैं। We will learn more about strong and weak acids in higher classes. Higher classes में आपको स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड दोनों के बारे में और डिटेल में पढ़ने को मिलेगा। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में हमें बताया गया कि ऐसे एसिड जो कि फैक्ट्रीज में मैन्युफैक्चर किए जाते हैं, यानी कि मिनरल एसिड का बात यहाँ पे किया जा रहा है, आर हाईली कॉन्सेंट्रेटेड। ऐसे एसिड हाईली कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं। अब हाईली कॉन्सेंट्रेटेड होने का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ That water content in them is very low, उसमें बहुत कम मात्रा में पानी प्रेजेंट होता है, बहुत कम मात्रा में पानी प्रेजेंट है, इसीलिए उसको हम लोग क्या बोलेंगे, हाईली कॉन्सेंट्रेटेड बोलेंगे। अब देखिए यहाँ पे आगे क्या बताया गया है, their concentration can be decreased, हम लोग उसका कॉन्सेंट्रेशन को घटा सकते हैं, कैसे, by adding water to them, हमें उसमें पानी मिलाना पड़ेगा। अगर हम लोग किसी हाईली कॉन्सेंट्रेटेड एसिड में पानी मिला दें तो वो जो एसिड होगा ना उसका कॉन्सेंट्रेशन लेवल घट जाएगा और उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे डाइल्यूट एसिड। उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है, acids having low concentration are called dilute acid. तो ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि डाइल्यूट एसिड क्या होता है, तो आपको यहाँ से इसका डेफिनेशन लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पे फॉर द टीचर के अंदर में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताया गया है। यहाँ पे बताया गया है कि अगर हमें एसिड को डाइल्यूट करना है ना, तो ऐसा नहीं कि हम लोग एसिड को रखें इसमें, मान लेते हैं कि एच टू एस ओ फोर इसमें रख दिए और एक लोटा पानी ला के इसमें सीधे डाल दिए इसको डाइल्यूट करने के लिए, ऐसा नहीं करना है बिल्कुल भी। ऐसा करने से हमारे लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है ये। अगर हमको इसको डाइल्यूट करना है ना तो धीरे धीरे इसमें पानी डालना पड़ेगा, बहुत स्लोली इसमें हमें पानी डालना पड़ेगा, तब इस एसिड को हम लोग सेफली डाइल्यूट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे डू यू नो में हम लोग को एसिड रेन के बारे में बताया गया है कि एसिड रेन एग्जैक्टली होता क्या है। तो आप लोग जानते होंगे कि हमारे आसपास बहुत सारे फैक्ट्रीज़ हैं, पावर हाउसेस हैं, बहुत सारी गाड़ियाँ हमारे आसपास चलती है जिससे बहुत सारे गैसेस एग्जॉस्ट होते हैं, बहुत सारे गैसेस निकलते हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो गया, ये सब गैसेस निकलती है। ये सब गैसेस जब हवा में मिलती है, उसके बाद जब बारिश होती है तो वो गैसेस अल्टीमेटली बारिश के पानी में मिल जाती है और उसके बाद वहाँ पे एसिड का फॉर्मेशन होता है। वो जो गैसेस है ना पानी के साथ मिलकर एसिड बना देता है और उस एसिड के साथ जब बारिश होती है ना तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एसिड रेन बोलते हैं। तो यहाँ पे इसका डेफिनेशन आपको दिया गया है, आप इसको लिख सकते हैं एसिड रेन को डिफाइन करने के लिए। एसिड रेन से नुकसान क्या होता है उसके बारे में भी यहाँ पे बताया गया है। एसिड रेन जब किसी बिल्डिंग पे गिरता है ना, खासकर ऐसे बिल्डिंग पे जो कि मार्बल से बना हुआ है। मार्बल एग्जैक्टली होता क्या है, मार्बल होता है कैल्शियम कार्बोनेट। तो जब बिल्डिंग पे गिरता है जो कि मार्बल से बना हुआ है तो वो उसके साथ रिएक्ट करता है और वो मार्बल जो है ना येलो कलर का हो जाता है। और यही रीज़न है कि ताजमहल का जो मार्बल है ना अब येलो कलर का हो गया है, पहले पूरा प्योर वाइट था, लेकिन एसिड रेन के कारण ही ताजमहल का जो कलर है वो येलो हो गया है। उसी के बारे में यहाँ पे डिटेल में बताया गया है, आप इसको रीड कर लीजिएगा। तो यहाँ तक हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन और एसिड्स के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ लिए। अब हम लोग को Bases एंड एल्कलीज के बारे में डिटेल में पढ़ना है। Bases के बारे में हम लोग चैप्टर के स्टार्टिंग में भी पढ़े थे कि Bases वैसे केमिकल्स होते हैं जो कि अगर किसी सब्सटेंस में पाया जाता है ना तो उस सब्सटेंस का टेस्ट जो होता है वो तीखा हो जाता है, बिटर हो जाता है। जैसे कि साबुन है, साबुन में बेस पाया जाता है इसीलिए उसका टेस्ट बिटर होता है। अब यहाँ पे उसका एक और डेफिनेशन दिया गया है और ये प्रॉपर डेफिनेशन है, इसी को आपको एग्जाम में लिखना है।
यहाँ पे लिखा है bases are substances which react with acids to form water and salt. Base वैसे सब्सटेंस होते हैं जिसको अगर एसिड से रिएक्ट करवाया जाए तो आउटपुट में हमें वाटर और सॉल्ट मिलेगा। इसको अगर हम लोग आसान भाषा में बोलें तो अगर हम लोग बेस और एसिड को मिला देना तो दोनों मिलकर क्या बन जाएगा, वाटर बन जाएगा और सॉल्ट बन जाएगा। और उसी सब्सटेंस को हम लोग क्या बोलेंगे, जिस सब्सटेंस के साथ ऐसा हो रहा है उस सब्सटेंस को हम लोग क्या बोलेंगे, बेस बोलेंगे। इसके बारे में लिखा है कि बेस का जो टेस्ट होता है वो बिटर होता है, यानी कि तीखा होता है। और अगर आप इसको छुएंगे ना, अगर किसी सब्सटेंस में बेस है, अगर आप उसको छुएंगे तो वो आपको साबुन की तरह फील होगा। साबुन कैसे होता है, तुरंत हाथ से फिसल जाता है। तो जिस भी सब्सटेंस में बेस पाया जाता है ना, वो भी आपको साबुन की तरह ही छूने में लगेगा। देखिए बेस क्या होता है ये तो हम लोग समझ गए, लेकिन अल्कलीज क्या होता है इसको भी हम लोग को समझना पड़ेगा। अल्कलीज जो है ना एक टाइप का बेस ही होता है, उसी के बारे में यहाँ पे लिखा है सम Bases, कुछ ऐसे बेस भी होते हैं that are soluble in water, जो कि वाटर में घुल सकते हैं। और ऐसे ही Bases को हम लोग क्या बोलते हैं, एल्कलीज बोलते हैं। अगर बेस वाटर में घुल सकता है तो उसको हम लोग एल्कलीज बोलेंगे, लेकिन अगर बेस वाटर में नहीं घुल सकता है तो उसको नॉर्मली हम लोग बेस ही बोलेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे बताया गया है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड दोनों जो है बेस ही है, लेकिन उसमें से जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है ना उसको हम लोग एल्कली भी बोल सकते हैं, क्योंकि सोडियम हाइड्रोक्साइड को अगर आप पानी में मिलाएंगे ना तो वो आसानी से मिल जाएगा। ये सॉल्युबल इन वाटर है, इसीलिए इसको हम लोग एल्कली भी बोल सकते हैं। जैसे हम लोग Acids के बारे में पढ़े थे कि स्ट्रॉन्ग एसिड भी होता है और वीक एसिड भी होता है, उसी तरीके से स्ट्रॉन्ग Bases भी होते हैं और वीक Bases भी होते हैं। और उसका कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है जिसको आपको डेफिनेटली याद रखना है। इसका डिटेल तो आपको हायर क्लासेस में ही पढ़ना है। यहाँ पे लिखा है some bases like sodium hydroxide जिसका केमिकल फार्मूला होता है NaOH and potassium hydroxide जिसका केमिकल फार्मूला होता है KOH। Chemical formula और उसका नाम आपको याद रखना है। आर स्ट्रॉन्ग Bases, ये दोनों आपका एग्जाम्पल हो गया स्ट्रॉन्ग Bases का। अदर्स लाइक अमोनियम हाइड्रोक्साइड जिसका केमिकल फार्मूला है NH4OH और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जिसका केमिकल फार्मूला है AlOH3 and copper hydroxide जिसका केमिकल फार्मूला है CuOH2 are weak Bases. ये तीन एग्जाम्पल आपको दे दिया गया वीक Bases का, और ऊपर दो एग्जाम्पल हम लोग देखे स्ट्रॉन्ग Bases का। ये टोटल पांच एग्जाम्पल आपको अच्छे से याद रखना है। ये सब एग्जाम में पूछा जाएगा अगर आपको Bases के बारे में क्वेश्चन आता है तो। अब देखिए हम लोग को पढ़ना है कि इंडिकेटर्स क्या होते हैं। आपको हम पहले बताए थे कि अगर कोई सब्सटेंस का टेस्ट अगर आपको खट्टा लगता है तो उसमें एसिड पाया जाता है, और अगर किसी सब्सटेंस का टेस्ट तीखा लगता है तो उसमें बेस पाया जाता है।
लेकिन ये पता करने के लिए हमको उस सब्सटेंस को टेस्ट करना पड़ेगा, उसको अपने जीभ पे डाल के चेक करना पड़ेगा। लेकिन आपको हम ये भी बोले थे कि आपको डॉक्टर सालुखे नहीं बनना है, तो इसीलिए हम लोग इंडिकेटर्स का यूज़ करते हैं ताकि किसी भी सब्सटेंस को बिना टेस्ट किए हम लोग बता सकें कि वो सब्सटेंस एसिड है या बेस है। और उसी के बारे में यहाँ पे हम लोग को डिटेल में पढ़ना है। यहाँ पे लिखा है acids and bases can be identified not only through their taste but also with the help of substances called indicators. अगर हमें एसिड और बेस को पहचानना है तो सिर्फ हमें उसको टेस्ट ही करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। हम लोग इसको पहचानने के लिए इंडिकेटर्स का भी हेल्प ले सकते हैं। इंडिकेटर क्या है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको इंडिकेटर का डेफिनेशन लिख के बताया गया है। इसमें लिखा है an indicator is a substance, indicator एक ऐसा सब्सटेंस होता है which shows different colours in an acidic and a basic medium, जिसका कलर चेंज हो जाएगा अगर आप उस सब्सटेंस को एसिड में डालोगे या बेस में डालोगे तो। और इसी प्रॉपर्टी के कारण हम लोग किसी सब्सटेंस को टेस्ट किए बिना पता कर सकते हैं कि वो सब्सटेंस एसिड है या बेस है। आगे यहाँ पे लिखा है the colour of the indicator can thus help in identify acids and bases. और इसी तरीके से उस इंडिकेटर के कलर से हम लोग को पता चलता है कि वो जो सब्सटेंस है जिसमें कि हम लोग इंडिकेटर को डाले हैं वो एसिड है या बेस है। इंडिकेटर की तरह हम लोग बहुत सारे सब्सटेंसेस को यूज़ करते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफनली हम लोग जो सब्सटेंस यूज़ करते हैं उसका नाम है लिटमस। अब ये लिटमस होता क्या है? It is obtained from lichen. ये हमें लाइकेन से मिलता है। लाइकेन क्या होता है? एक तरीके का ऑर्गेनिज्म होता है और इसी से हम लोग को लिटमस मिलता है। लिटमस का जो कलर होता है ना वो पर्पल होता है, ये भी आपको याद रखना है। इट्स कलर चेंजेस, इसका कलर बदल जाता है, रेड बन जाता है ये जब हम लोग इसको एसिडिक मीडियम में डालते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, जब आप लोग लिटमस पेपर को एसिड में डालेंगे ना तो उसका कलर पर्पल से चेंज होकर रेड हो जाएगा। और उसी तरीके से अगर आप उस लिटमस को बेसिक मीडियम में डालेंगे यानी कि किसी बेस में डालेंगे तो उसका कलर पर्पल से चेंज होकर ब्लू हो जाएगा। तो इससे भी हम लोग पता लगा लेते हैं कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। लिटमस के बारे में थोड़ा और डिटेल्स हमें इस पैराग्राफ में दिया गया है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि लिटमस को अगर हमें इंडिकेटर के रूप में यूज़ करना है तो उसका एक सॉल्यूशन फॉर्म भी आता है, यानी कि लिक्विड फॉर्म में भी लिटमस अवेलेबल होता है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर प्रैक्टिकली हम लोग ना उसको यूज़ नहीं करते हैं, हम लोग पेपर स्ट्रिप को यूज़ करते हैं, पेपर का एक टुकड़ा को यूज़ करते हैं जो कि लिटमस से ही बना होता है। और उसको सिंपली हमें क्या करना होता है, उस सॉल्यूशन में डिप करना होता है जिसको हमें चेक करना है कि वो सॉल्यूशन एसिड है या बेस है। और उसमें जब हम लोग डिप करेंगे ना तो उसका कलर चेंज हो जाएगा और हमें पता चल जाएगा कि वो सब्सटेंस एसिड है या बेस है। इसका एक्सपेरिमेंट भी अभी हम लोग देखेंगे। Such a paper strip is called litmus paper, और इसी पेपर स्ट्रिप को हम लोग क्या बोलते हैं, लिटमस पेपर बोलते हैं।
अब देखिए यहाँ पे दो एक्टिविटीज़ दिया गया है जिसमें कि हमें बताया गया है कि लिटमस पेपर से हम लोग को कैसे पता चलेगा कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। तो इसको पता करने के लिए, इसको प्रूव करने के लिए हम लोग पहले दो ऐसा सब्सटेंस लेंगे जिस, जिसके बारे में हम लोग को ऑलरेडी पता है कि वो एसिडिक है और ये बेसिक है। जैसे कि यहाँ पे नींबू लिया गया है, हमें पहले से पता है कि ये एसिडिक है, और यहाँ पे साबुन लिक्विड फॉर्म में लिया गया है जो कि हमें पहले से पता है कि ये बेसिक है। जब हम लोग नींबू का रस को एक कंटेनर में डाल के ब्लू कलर का लिटमस पेपर को उसमें डुबाएंगे ना, तो उसका कलर चेंज होकर रेड हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई सब्सटेंस एसिडिक है तो वो क्या करेगा, लिटमस पेपर का कलर ब्लू से बदलकर रेड कर देगा। और उसी तरीके से हम लोग ये भी देख सकते हैं कि अगर कोई सब्सटेंस बेसिक है यानी कि बेस है तो वो क्या करेगा, रेड कलर के लिटमस पेपर को कन्वर्ट करके ब्लू कलर का लिटमस पेपर बना देगा, उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से लिटमस पेपर को यूज़ करके इसके हेल्प से हम लोग आसानी से बता सकते हैं कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है बिना उसको टेस्ट किए। अब देखिए लिटमस पेपर के अलावा यहाँ पे और भी सब्सटेंसेस के नाम दिए गए हैं जिसको हम लोग इंडिकेटर की तरह यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि पहला है टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी का कलर कैसा होता है, पीला होता है। लेकिन अगर आप उसको किसी बेसिक मीडियम में डालेंगे ना, यानी कि बेस में डालेंगे, तो उसका कलर बदल के रेड हो जाएगा। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि जिस भी मीडियम में हम लोग डाले हैं हल्दी को, वो कैसा मीडियम है, बेसिक मीडियम है। लेकिन अगर आप लोग हल्दी को एसिडिक मीडियम में डालेंगे यानी कि किसी एसिड में डालेंगे ना, तो उसका कलर चेंज नहीं होगा, वो येलो कलर का ही रह जाएगा। तो इससे हम लोग को पता चल जाएगा कि वो सब्सटेंस एसिडिक है। अब आप बोलेंगे कि भैया अगर हम लोग टर्मरिक को पानी में मिलाते हैं तो उसका कलर तो चेंज नहीं होता है, वो पीला का पीला ही रह जाता है। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग जो पानी पीते हैं यानी कि एच टू ओ जो हम लोग लेते हैं, क्या वो एसिड है? तो ऐसा नहीं है, पानी एसिड कैसे हो सकता है। इंडिकेटर के हेल्प से हम लोग सिर्फ उसी सब्सटेंस को चेक कर सकते हैं जो कि डेफिनेटली या तो एसिड है या तो बेस है। लेकिन एग्जैक्टली एसिड है या बेस है यही हमें पता चलता है इंडिकेटर के हेल्प से। जब हम लोग इंडिकेटर को डुबाएंगे तो उसका कलर चेंज होगा और हमें पता चलेगा कि वो एसिड है या एग्जैक्टली वो बेस है। एक क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि जब आपके किसी भी कपड़े में हल्दी का दाग लग जाता है तो उसको जब आप साबुन से साफ करते हैं ना, तो वहाँ पे क्या होता है, आप ध्यान दिए हैं कभी? अगर आप लोग हल्दी के दाग को साबुन से साफ करने जाएंगे ना तो उसका कलर बदल कर रेड हो जाता है। आप ध्यान दीजिएगा, या तो आप सिंपली क्या कीजिएगा, हल्दी पाउडर लेके साबुन पे डालिएगा, उसका कलर बदल के कैसा हो जाएगा, रेड हो जाएगा। तो इससे भी प्रूफ हो जाता है कि जितना भी बेसिक मीडियम है ना, वो हल्दी का येलो कलर को बदल कर रेड कर देता है। एक और नेचुरल इंडिकेटर का नाम यहाँ पे दिया गया है जो कि है जूस ऑफ चाइना रोज, जिसको हम लोग सिंपली हिबिस्कस भी बोल सकते हैं। अगर आप लोग इसको किसी एसिडिक मीडियम पे डालेंगे ना तो इसका कलर बदलकर डार्क पिंक हो जाएगा, यानी कि मैजेंटा हो जाएगा।
और अगर आप इसको किसी बेसिक मीडियम पे डालेंगे, यानी कि किसी बेस पे डालेंगे, तो इसका कलर जो है ना बदलकर ग्रीन हो जाएगा। तो इसको भी हम लोग इंडिकेटर की तरह यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हम लोग फिनोल्फ्थलीन को भी इंडिकेटर की तरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको किसी एसिड में डालेंगे ना तो ये कलरलेस हो जाएगा, किसी भी कलर का नहीं रहेगा ये, यानी कि पानी की तरह हो जाएगा। और अगर आप इसको किसी बेसिक मीडियम में डालेंगे ना तो इसका कलर बदलकर पिंक हो जाएगा। तो यहाँ तक इंडिकेटर टॉपिक के अंदर में हम लोग जितने भी इंडिकेटर के बारे में पढ़े सबका नाम आपको याद रखना है, और उस इंडिकेटर को एसिड में डालने पर उसका कलर कैसा हो जाता है और बेस में डालने पर उसका कलर कैसा हो जाता है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। तो फाइनली इस चैप्टर के यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया। इसके बाद जितना सारा टॉपिक्स बचा उसको हम लोग पार्ट टू में पढ़ लेंगे। अगर इसका पार्ट टू भी आपको चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग बोलेंगे तो इसका पार्ट टू भी हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। अगर आपको साइंस के किसी दूसरे चैप्टर का भी वीडियो देखना है तो PLAYLIST को ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले पार्ट को देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।